हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं Saar Success. आज हम बात करेंगे Realism और Liberalism. Realism के हम billiard balls model को पढ़ेंगे और Liberalism के हम cobweb model पढ़ेंगे, क्योंकि Realism कहता है कि अगर हमें अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को समझना है तो हमें billiard balls model को अपनाना होगा। वहीं दूसरी तरफ Liberalism कहता है कि अगर हमें अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को अच्छी तरह से समझना है तो हमें cobweb model को फॉलो करना होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कंटेंट की। हम इस वीडियो में सबसे पहले यह देखने की कोशिश करेंगे कि इसका ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या रही है। उसके बाद हम देखेंगे कि कौन-कौन से प्रमुख यथार्थवादी विचारक रहे हैं। फिर हम देखेंगे कि कौन-कौन से उदारवादी विचारक रहे हैं और फिर हम बात करेंगे IR के बिलियर्ड बॉल मॉडल की और फिर हम बात करेंगे उदारवादी मॉडल अर्थात cobweb model की बात करेंगे। हिस्टोरिकल ओवरव्यू को हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं। पहले विश्व युद्ध के बाद वुड्रो विल्सन, जो कि एक उदारवादी रहे हैं, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए 14 सूत्रों को प्रतिपादित किया था ताकि विश्व में पूरी तरह से स्थिरता लाई जाए और शांति को बनाया रखा जा सके। लेकिन ये इनके प्रिंसिपल ज़्यादा कारगर नहीं हुए और उसके बाद भी द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। लेकिन इन 14 प्रिंसिपल्स की इम्पोर्टेंस इस बात में है कि इन्हीं 14 प्रिंसिपल्स के आधार पर अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में उदारवाद की शुरुआत हुई। दूसरा इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये है जो कि Realism से जुड़ा है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद E.H. Car ने एक फंडामेंटल किताब लिखी जिसका नाम था 20 ईयर क्राइसिस, और इस किताब की वजह से ही यह माना जाता है कि इंटरनेशनल रिलेशन में मॉडर्न Realism की फाउंडेशन अर्थात आधारशिला स्थापित हुई। और Realism का जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स में डोमिनेशन रहा है वो रहा है 1950 के दशक में। अब हम Realism और Liberalism की आर्ग्यूमेंट्स को और स्ट्रांगली समझने के लिए जेम्स रोजन्यू के एक कोटेशन को डीपली समझने की कोशिश करते हैं, जिसमें इन्होंने कहा, anarchy is not entirely dead. Traditional international politics was based on billiard ball model, while modern international politics is based on cobweb model. तो इसमें ये कह रहे हैं कि अभी भी जो एनार्की है या फिर अराजकता है वो पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई है, बल्कि जो परंपरागत इंटरनेशनल पॉलिटिक्स थी वो आधारित थी बिलियर्ड बॉल मॉडल पर, जबकि मॉडर्न इंटरनेशनल पॉलिटिक्स आधारित है cobweb model पर। तो थोड़ा सा इनके बारे में भी हम जान लेते हैं। ये अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं, इंटरनेशनल अफेयर के मामले में बहुत बड़े जानकार रहे हैं और इन्होंने कुछ राइटिंग्स लिखी जैसे turbulence in world politics 1990 and the study of world politics 2005।
अब बात करते हैं कि कौन कौन से की रियलिस्टिक्स रहे हैं IR के। तो इनमें नाम हैं Kautilya, Thucydides, Machiavelli, Hobbes, Morgenthau, E H Carr, George Kennan, Yan Shetong and Raymond Aron. और अब बात करते हैं कि कौन कौन से उदारवादी विचारक रहे हैं। इनमें हैं Cohen and Nye, John Bruton, Michael Doyle, Woodrow Wilson, Richard Cobden. चलिए अब हम Realism के billiard balls model को समझने की कोशिश करते हैं। तो इसकी पहले हम की अजम्पशंस देख लेते हैं। यह मॉडल 1950 के दशक में यथार्थवादियों द्वारा दिया गया था और ये मॉडल बात करता है स्टेट सेंट्रिक मॉडल की, अर्थात ये राज्यों पर ही फोकस करता है, जिसके अंतर्गत ये कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में केवल कुछ राज्य ही आपस में भिड़ते हैं, वे ही महत्वपूर्ण भूमिका अभिनीत करते हैं। आप डायग्राम में भी देख सकते हैं जिस तरह से एक बिलियर्ड बॉल की गेम होती है उसमें जो बॉल्स है वो आपस में टकराते रहते हैं, कुछ बॉल्स टकराते रहते हैं और उनके ऊपर प्रेशर होता है। उसी तरह से यथार्थवादी कहते हैं कि billiard balls model की तरह ही अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी कुछ एक स्टेट्स टकराते हैं और अपना इंटरेस्ट गेन करते हैं, अपने आप को पावरफुल बनाते हैं और वे ही इम्पोर्टेंट भूमिका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में निभाते हैं। और एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि बिलियर्ड बॉल मॉडल कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में युद्ध की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है और प्रत्येक राष्ट्र नेशनल इंटरेस्ट को प्राप्त करने के लिए हमेशा से प्रयासरत रहता है। और ये भी कहता है कि anarchy is the key feature of IR, यानी कि बिलियर्ड बॉल मॉडल कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में हमेशा से एनार्की पाई जाती है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राष्ट्रों के इंटरेस्ट आपस में टकराते रहते हैं, उसके लिए उनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है, जिसकी वजह से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एनार्की मौजूद रहती है। अगली इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि ये कहता है कि जिस तरह से बिलियर्ड बॉल गेम्स में बॉल होते हैं वो आपस में टकराते रहते हैं, उसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी स्टेट्स टकराते रहते हैं और उनमें भी billiard balls model की तरह ही एक सीमाएं होती है, जिस सीमाओं के अंतर्गत वो कार्य करते हैं और आपस में टकराते रहते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि बिलियर्ड बॉल मॉडल कहता है कि इसमें हम दो महत्वपूर्ण अजम्पशंस को पढ़ते हैं। पहली है कि distinction between domestic politics and international politics. Billiard ball model ये कहता है कि डोमेस्टिक पॉलिटिक्स और जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स होती है उसमें अंतर होता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में केवल कुछ राज्य ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं या फिर प्लेयर की भूमिका अभिनीत करते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट होते हैं या कॉपरेशन होता है उसको जो है इस तरह से डिटरमाइन किया जाता है कि राष्ट्रों के मध्य पावर को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि billiard ball model of realism बात करता है हाई पॉलिटिक्स। ये कहता है कि राष्ट्रों के मध्य हमेशा से हाई पॉलिटिक्स रहती है, अर्थात peace, power, security, military alliances and anarchy अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की मुख्य घटनाएं हैं, मुख्य क्रियाएं हैं। अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के cobweb model, जो कि उदारवाद से जुड़ा है, जिसको जॉन बुर्टन ने दिया। और इससे पहले कि हम cobweb model को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं, इनके जनक अर्थात इस मॉडल के जो जनक रहे हैं जॉन बुर्टन, उनके बारे में नटशेल में जानने की कोशिश करते हैं। तो ये ऑस्ट्रेलियन ऑथर रहे हैं, डिप्लोमेट रहे हैं और एकेडमिशियन रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन्होंने ही cobweb model of IR दिया और इन्होंने ह्यूमन नीड्स थ्योरी भी दी। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट राइटिंग्स रही है, जैसे इंटरनेशनल रिलेशन और general theory 1965, world society 1972, international politics 1974, conflict human needs theory 1993। तो ये इनका मॉडल रहा है जो आप डायग्राम में देख सकते हैं। तो चलिए इसको अब डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। Cobweb model जो कि जॉन बुर्टन के द्वारा दिया गया था और ये कहता है कि इंटरनेशनल सिस्टम जो है उसमें कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस पाई जाती है और कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस की जो अवधारणा अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में दी वो दी Joseph Nye and Robert Cohen ने। अब कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस क्या होती है इसको थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। Robert Cohen and Joseph Nye कहते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कुछ स्टेट्स, खास तौर पे जो वेस्टर्न यूरोपियन स्टेट रहे हैं, उनके मध्य 1970s के दशक में आर्थिक और ट्रेड से संबंधित जो रिलेशन है वो काफ़ी नज़दीक आए, उनके अंदर कॉपरेशन रहा और उन्हीं नज़दीक आते रिलेशन, खासतौर पे आर्थिक जो रिलेशन है उसको इन्होंने कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस कहा, क्योंकि इसके अंतर्गत इन्होंने कहा कि राष्ट्र या फिर राज्य एक दूसरे के आर्थिक रूप से बहुत नज़दीक आ रहे हैं, एक दूसरे पर निर्भर रह रहे हैं, जिसको कि उन्होंने कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस कहा। और cobweb model का एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि ये बात करता है लो पॉलिटिक्स, जिसमें हम trade, even norms, economic cooperation और एनवायरमेंटलिज्म को पढ़ते हैं। दूसरी इसकी खास बात यह है कि ये बात करता है कि राष्ट्रों के मध्य मल्टीपल रिलेशंस पाए जाते हैं और ये बात करता है कि इसमें ट्रांसनेशनल रिलेशन भी राज्यों के मध्य पाए जाते हैं। और एक और बात ये करता है कि इंटरनेशनल जो रिलेशन है वो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के रूप में उभर रहा है और इसका प्रमुख जो कारण है वो है कि राष्ट्रों के मध्य कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस स्थापित हो गई है। और एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो नेशनल सिक्योरिटी है अब उसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं रही है, बल्कि अब उसकी जगह यह इम्पोर्टेंस हो गई है कि लोगों का वेलफेयर कैसे करें, लोगों का कल्याण किस तरह से किया जाए।
और एक और इम्पोर्टेंट बात यह है कि cobweb model of IR कहता है कि इंटरडिपेंडेंस, कॉपरेशन और इंटीग्रेशन वर्ल्ड अफेयर्स की महत्वपूर्ण विशेषताएं बन गई है। और लास्ट पॉइंट ये डिस्कस करता है कि ट्रेड की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ गई है, इकोनॉमिक्स की इंटरनेशनल रिलेशन में काफ़ी बढ़ गई है, इसी की वजह से कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस स्थापित हो रही है। और आप डायग्राम में भी देख सकते हैं कि जिस तरह से डायग्राम में चूड़ियाँ एक दूसरे से जुड़ी हुई है, उसी तरह से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में भी राज्य अर्थात राष्ट्र एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। ट्रेड के लिए, इकोनॉमी के लिए, व्यापार के लिए, लाभ कमाने के लिए, अपने इंटरेस्ट गेन करने के लिए। इसीलिए इस मॉडल को cobweb model भी कहा गया है। और cobweb model ये भी कहता है कि जो मिलिट्री फोर्सेज है उसकी इंपॉर्टेंस बहुत कम हो गई है और ट्रेड और इकोनॉमिक्स जो चीज़ें हैं यानी कि आर्थिक चीज़ें हैं उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ गई है। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के साथ आपने बहुत ही ज़्यादा एडुटेनमेंट किया होगा, कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अपना कमेंट ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।